तो hi guys, what's up and welcome back to the crash course of Gravity Circle for term 2 class 10th chemistry. तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस क्रैश कोर्स में। और जैसा कि आप सब लोग जानते हो, आप लोगों के टर्म टू सिलेबस के हिसाब से जो पहला चैप्टर हम लोगों को केमिस्ट्री में करना है उसका नाम है carbon and its compound. Guys, ये चैप्टर दिखने में शायद आप लोगों को एक चैप्टर लग रहा होगा, लेकिन जैसे ही आप क्लास 11th में पहुंचते हो, सरप्राइज सरप्राइज, ये पूरी एक केमिस्ट्री की ब्रांच बन के आपके सामने आता है। आप सभी लोग जानते हो केमिस्ट्री तीन पार्ट में डिवाइडेड होती है, physical chemistry, inorganic chemistry and organic chemistry. तो गाइज, ये है आपकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। तो हम लोग क्लास 10th में तो इसको एक छोटा सा कार्बन, यानी हमारा एक एलिमेंट कार्बन और उसके कंपाउंड्स, यानी कार्बन से बनने वाले कंपाउंड्स, हम इस तरीके से पढ़ते हैं। लेकिन जब हम लोग थोड़ा आगे बढ़ते हैं तब समझ में आता है कि भाई साहब ये पूरी की पूरी एक ब्रांच है केमिस्ट्री की। तो इस चैप्टर को अगर हम लोगों ने यहां पर इस क्रैश कोर्स में एकदम फाड़ू तरीके से पढ़ लिया तो गाइस बहुत बहुत ज्यादा मजा आ जाने वाला है। तो शुरू करते हैं हम लोग हमारा चैप्टर जिसका नाम है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड। कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स पहले मैं आप लोगों को इस चैप्टर के बारे में बताना चाहता हूं। कार्बन और उसके कंपाउंड्स कहां कहां हैं? मेरे कपड़ों में, मेरे माइक में, मेरे पेन में, मेरे बोर्ड में, मेरे घर में, मेरी बॉडी में, जो मैं खाना खाता हूं उसमें, जिस पेट्रोल से मैं गाड़ी चलाता हूं उसमें, जिस बाइक पे, जिस कार में मैं चलता हूं उसमें, जिस गाड़ी में बैठा हूं उसके सीट कवर में, मेरे इस माइक में, मेरे लैपटॉप में, यानी कि इस अर्थ पे आपको कार्बन और कार्बन से बनने वाले कंपाउंड हर जगह मिलेंगे। कैसे? कपड़े बनते हैं कॉटन से, कॉटन में होता है कार्बन। पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, ये सब फॉसिल फ्यूल है, ये सब कार्बन से बनते हैं। प्लांट्स कार्बन से बनते हैं, प्लांट्स खाना कार्बन डाइऑक्साइड से बनाते हैं, वो प्लांट से खाना मैं खाता हूं। तो मेरी बॉडी में एनर्जी का source glucose, carbohydrate, carbon based. इसीलिए गाइस हमें यह बोला जाता है कि हमारी जो अर्थ है ना, अर्थ वो कार्बन बेस्ड है। यानी अगर इस अर्थ से कार्बन और कार्बन के कंपाउंड्स हटा दिए जाए तो हमारा सर्वाइव करना मुश्किल है। आप जिस टिफिन में टिफिन में लंच लेकर जाते हो वो कार्बन से बना है, जो प्लास्टिक यूज कर रहे हो कार्बन से बना है, जो मोबाइल के कवर यूज कर रहे हो कार्बन से बना है, ये मेरे माइक का वायर कार्बन से बना है, मेरा ट्राइपॉड स्टैंड में कार्बन है। यानी इस दुनिया में जितनी पॉलीमर इंडस्ट्रीज है सब कार्बन बेस्ड है। जो तुम दवाइयां खाते हो कार्बन से बनी है। तो इस दुनिया में कार्बन के बिना हमारा शायद काम नहीं चलेगा। और अगर आप लोग क्लास 10th बोर्ड को सीरियसली ले रहे हो, अगर आप क्लास 10th के साथ साथ में एनटीएसई जैसी एग्जाम देना चाहते हो, अगर आप 11th और 12th में जाकर JEE और NEET फोड़ना चाहते हो, this chapter is for you. यानी आपका भी इस चैप्टर के बिना, कार्बन के बिना काम नहीं चलेगा। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स कुछ और बता देता हूं। वैसे तो हमारे लिए कार्बन बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे जीवन में, हमारी लाइफ में कार्बन हमारे लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। लेकिन आप लोगों को पता है कि हमारी अर्थ क्रस्ट में, यानी इस अर्थ के अंदर अगर मैं जमीन की खुदाई करूं, आप सभी लोग जानते हैं अर्थ से हमें मिनरल्स मिलते हैं, <clears throat> मिनरल्स जिनमें मेटल और नॉन मेटल के दोनों के पार्ट्स होते हैं, और इन मिनरल्स में से कुछ ओर्स होते हैं और जिनसे हम लोग मेटल इफेक्टिवली निकाल सकते हैं। ये आप सब लोगों को बात मालूम है। तो हमारे अर्थ क्रस्ट में मिनरल्स के फॉर्म में आपको कार्बन सिर्फ 0.02% ही मिलता है। जैसे आप लोगों ने सुना होगा कार्बोनेट, आपने सुना होगा बाइकार्बोनेट, तो इस तरीके के ओर्स के अंदर ही आप लोगों को कार्बन दिखाई देता है, नॉट अदर देन दैट. लेकिन अगर मैं अपने एटमॉस्फेयर की बात करूं, चलो ठीक है सर अर्थ क्रस्ट की बात कर ली जाए, तो अगर हम लोग हमारे एटमॉस्फेयर की बात करें तो गाइस एटमॉस्फेयर में कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में majority of the amount consist करता है और 0.03% होता है। यह आप लोगों के नॉलेज के लिए है। तो गाइस आई होप आपको इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन समझ में आया होगा। अब हम इस चैप्टर के अंदर क्या करने वाले हैं, हम कार्बन को पढ़ेंगे, कार्बन से बनने वाले कंपाउंड्स को पढ़ेंगे, कार्बन कंपाउंड्स कैसे बनाता है उनको पढ़ेंगे, कंपाउंड्स की स्टडी करेंगे और इसकी कुछ केमिकल रिएक्शंस करेंगे। तो क्या आप लोग क्रैश कोर्स को और इस चैप्टर को फोड़ने के लिए तैयार हैं? ओके, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलो मेरे प्यारे बच्चों, अब हम लोग यहां पर बात करते हैं बॉन्डिंग इन कार्बन। मतलब कि अगर आप लोगों ने इसके पहले टर्म वन में आपने चैप्टर पढ़ा होगा ना, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स, तो गाइस उस चैप्टर में आप लोगों ने डेफिनेटली स्टडी करी होगी एक तरीके के बॉन्ड की, जिसको आप लोगों ने नाम दिया होगा आयोनिक बॉन्ड्स। क्या आप सभी लोगों ने आयोनिक बॉन्ड की स्टडी करी थी इसके पहले वाले चैप्टर में? यस सर, हम लोग जानते हैं आयोनिक बॉन्ड को इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी बोला जाता था। यस सर, हम इसे इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड के नाम से भी जानते थे, जिसके अंदर एक पॉजिटिवली चार्ज कैटायन को, कैटायन जिस पर पॉजिटिव चार्ज होता है, और एक नेगेटिवली चार्ज एनायन जिस पर नेगेटिव चार्ज होता है, ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं और इस अट्रैक्शन को इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बोला जाता था।
Electrostatic force of attraction इसे बोला जाता था। तो इस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से कैटायन और एनायन एक दूसरे को अट्रैक्ट करते थे और एक बहुत अच्छा और एक बहुत स्ट्रांग बॉन्ड बनता था। याद रखिएगा ये बॉन्ड दुनिया का स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड है, ये बहुत ज्यादा स्ट्रांग बॉन्ड होता है और ये बॉन्ड स्ट्रांग होने की वजह से ही आपके जितने आयोनिक कंपाउंड्स होते थे, आपके जितने आयोनिक कंपाउंड होते थे जैसे कि NaCl, KCl, CaCl2, MgCl2, ये सब रूम टेम्परेचर पर अधिकतर सॉलिड होते थे। अधिकतर क्या, सारे ही सॉलिड होते थे। दैट मींस आयोनिक बॉन्ड एक बहुत जोरदार और एक बहुत पावरफुल और एक बहुत स्ट्रांग बॉन्ड है। Is that very much clear to you? हाँ सर, हम लोग ये सब बात जानते हैं, लेकिन जब मैं कार्बन से बनने वाले कंपाउंड्स को ऑब्जर्व करता हूं, जैसे कौन-कौन से कंपाउंड सर, जैसे मान लो मेरे पास में पहला कंपाउंड है methane, M E T H A N E, methane, जिसका फॉर्मूला सी एच फोर है। सर इसका मेल्टिंग पॉइंट सिर्फ 90 केल्विन और इसका बॉइलिंग पॉइंट सिर्फ 111 केल्विन है। यानी एक बात बताऊं मैं, अगर आप लोगों को ये फॉर्मूला पता हो, kelvin is equal to degree Celsius plus 273, हम लोगों ने क्लास 9th में ये फॉर्मूला पढ़ा था। हम केल्विन को डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अगर मेरे पास में 111 केल्विन है is equal to degree Celsius plus 273, so degree Celsius will become 273 minus 111, तो ये वैल्यू हो गई मेरे पास में 162, यानी सॉरी ये प्लस हो जाएगा, नहीं 111 माइनस 273, तो minus 162 degree Celsius. Now can you imagine guys, ये कितना लो टेम्परेचर है। 0 डिग्री सेल्सियस पर हम लोग जम जाते हैं, हमारी कुल्फी जम जाती है, हमारी वाट लग जाती है। उससे भी माइनस 160 डिग्री सेल्सियस, बहुत कम, अल्ट्रा लो टेम्परेचर। इतने लो टेम्परेचर पर मीथेन गैस बॉईल हो जाती है। यानी अगर आपने टेम्परेचर बढ़ाकर minus one sixty one, minus one sixty, minus one fifty nine कर दिया, इनफैक्ट छोड़ो अगर आप माइनस हंड्रेड डिग्री पर भी हो तो भी आपको मीथेन गैस के फॉर्म में दिखेगी, क्योंकि वो तो ऑलरेडी बॉईल हो चुकी है। आपको बात समझ में आ रही है? तो इसका मतलब यह है कि कार्बन से बनने वाले कंपाउंड्स को अगर मैं ठीक से ऑब्जर्व करूं, जैसे मीथेन, मीथेन के बाद अगला कंपाउंड आता है आप लोगों का इथेन, 101 केल्विन पर मेल्ट हो जाएगा और 185 डिग्री सेल्सियस पर बॉईल हो जाएगा। इसके बाद आता है आपका इथेनॉल, दारू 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 जो ना नाचे उसको मारू, इथेनॉल।
156 डिग्री सेल्सियस पर मेल्ट हो जाता है और 351 डिग्री, अ, केल्विन पर, सॉरी 156 केल्विन पर मेल्ट और 351 केल्विन पर बॉयल। मतलब समझ रहे हो, वाटर आपका 373 केल्विन पर बॉयल होता है 100 डिग्री सेल्सियस पर, मतलब ये उससे भी कम टेम्परेचर पे बॉयल हो जा रहा है। फिर ये आ गया आपका क्लोरोफॉर्म। आप लोगों ने मूवीज में इसके बारे में बहुत सुना होगा, क्लोरोफॉर्म सुंघाकर किसी को बेहोश कर दिया। C H C L three two zero nine kelvin पर मेल्ट और 334 केल्विन पर बॉयल, यानी 100 डिग्री सेल्सियस से भी कम टेम्परेचर पर ही ये बॉयल हो जाता है। इसके बाद अगला आता है आपका एसेटिक एसिड। गाइस आप लोगों ने सिरका यानी कि विनेगर तो खाया होगा, विनेगर जो चाइनीज वगैरह में डलता है वो एसेटिक एसिड से बनता है, हम इसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे। तो आप देखो ये 290 केल्विन पर ये मेल्ट हो जाता है और 391 केल्विन पर ये बॉयल होता है। अब आप यहां पर एक बात ऑब्जर्व करो कि इसमें से ऊपर के दोनों आपका अभी फिलहाल जो रूम टेम्परेचर है, ये दोनों अभी फिलहाल आपके रूम टेम्परेचर पे गैस है और बाकी के ये सारे आपके रूम टेम्परेचर पर लिक्विड होंगे। ये सारे आपके रूम टेम्परेचर पर क्या होंगे, लिक्विड होंगे। देखो क्योंकि मेल्ट करने के बाद सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है, तो आप इन सबको ध्यान से अगर आप देखो तो 290 केल्विन्स यहां तक ये लिक्विड रहते हैं। क्या बात समझ में आ गई? इसका मतलब यह है कि कार्बन के जितने भी कंपाउंड हैं उनमें से मैक्सिमम कंपाउंड्स, यानी अगर मैं लिखूं that maximum carbon compounds, maximum carbon compounds are either, are either liquid, are either liquid और gas at room temperature. They are either liquid और गैस एट रूम टेम्परेचर। इसका मतलब यह है कि आयोनिक बॉन्ड के मुकाबले कार्बन में होने वाली बॉन्डिंग पहली बात तो कमजोर है और दूसरी बात कार्बन में आयोनिक बॉन्डिंग नहीं हो रही है। अगर कार्बन में आयोनिक बॉन्डिंग होती तो ये सब भी रूम टेम्परेचर पे सॉलिड हो जाते, सॉल्ट की तरह मजबूत होते, स्ट्रांग होते, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। इसलिए यहां पर मैं एक बात लिखूंगा, therefore ionic bonding, therefore ionic bonding is not, is not at all observed in carbon compounds. यानी आपके कार्बन कंपाउंड्स के अंदर इसमें से किसी भी प्रकार की बॉन्डिंग, आयोनिक बॉन्डिंग नहीं होगी। तो सर कार्बन अगर आयोनिक बॉन्डिंग नहीं कर रहा है तो कार्बन फिर कैसी बॉन्डिंग कर रहा है? तो गाइस यहां पर मैं आपको बताता हूं कार्बन कैसी बॉन्डिंग करेगा। ठीक है, देखो इमेजिन करो इमेजिन करो अभी आपके पास में कार्बन का एटम है। क्या आप लोग सब जानते हैं कार्बन के एटॉमिक नंबर को? जी हां सर, कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स है। मतलब कार्बन के के शेल के अंदर, कार्बन का जो के शेल होगा मेरे प्यारे किडूस, उसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन पाए जाएंगे और कार्बन के एल शेल के अंदर आप लोगों को फोर इलेक्ट्रॉन्स पाए जाएंगे। ठीक है, तो अगर मैं यहां पर कार्बन का स्ट्रक्चर बनाऊं तो मान लीजिए ये कार्बन का फर्स्ट शेल, ये मान लीजिए आप आपके कार्बन का सेकेंड शेल और ये मान लीजिए आपके कार्बन का न्यूक्लियस। हम्म, अरे क्या हो रहा है यार, ये क्या बेवकूफी यार। चलो, न्यूक्लियस, पहला शेल और ये दूसरा शेल। ठीक है गाइस, न्यूक्लियस, पहला शेल और दूसरा शेल। तो ये मैंने लिख दिया यहां पर, ये आपके कार्बन का न्यूक्लियस हो गया, इसको मैंने नाम दे दिया nucleus, this is your nucleus. उसके बाद में मेरे प्यारे बच्चों ये हो गया आपके कार्बन के के शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स, वन एंड टू, और ये हो गया आपके कार्बन के एल शेल में four electrons, one two three and four. तो ये आपके कार्बन का मैंने यहां पर नाम भी लिख देता हूं, this is your K shell and this is your L shell. चलो ये दोनों बातें आप लोगों को बढ़िया तरीके से समझ में आ गई। ठीक है, ये आपका कार्बन का एटम कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। नाउ अगर मैं यहां पर बॉन्डिंग बनाने के लिए फर्स्ट केस ऑब्जर्व करूं दैट कार्बन यहां पर एक्सेप्ट कर ले four electrons to complete its L shell and have eight electrons in it. मतलब आप सभी लोग जानते हैं दुनिया का हर एटम क्या कोशिश करता है, दुनिया का हर एटम यह कोशिश करता है कि उसके आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स आ जाएं। अब गाइस यहां पर कार्बन को अगर बॉन्डिंग करनी है तो डेफिनेटली उसको बॉन्डिंग करने के लिए अपने आउटर मोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन की जरूरत होगी, क्योंकि हम लोग सब जानते हैं according to Bohr and Bury rule हमारे एल शेल में मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, लेकिन अभी कार्बन के एल शेल में फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो हम चाहते हैं कि कार्बन अपने बाकी के चार इलेक्ट्रॉन्स अपने आउटर मोस्ट शेल में रख ले और अपना ऑक्टेट पूरा कर ले और अपने आप को स्टेबलाइज कर ले। अब ऑक्टेट पूरा करने के लिए आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन पूरे करने के लिए या तो कार्बन चार इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर ले अब अगर अगर कार्बन ने चार इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लिए तो कार्बन के ऊपर माइनस फोर चार्ज आ जाएगा एंड कार्बन बन जाएगा एन आयन। क्या ये बात समझ में आ रही है? लेकिन गाइस एक बात समझना, कार्बन के न्यूक्लियस में अभी सिर्फ सिक्स प्रोटॉन्स हैं। कार्बन के न्यूक्लियस में अभी आप लोगों को यहां पर सिर्फ और सिर्फ वन, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, सिक्स प्रोटॉन्स ही दिखाई दे रहे हैं। तो गाइस इमेजिन करो कि अभी ये छह प्रोटॉन अपने छह इलेक्ट्रॉन्स को होल्ड करके बैठे, ये छह प्रोटॉन्स अपने इन छह इलेक्ट्रॉन्स को टाइटली पकड़ के बैठे। लेकिन अगर हम इन प्रोटॉन्स को बोलें कि आप अपने खुद के छह इलेक्ट्रॉन तो पकड़ के रखो, लेकिन एनवायरमेंट में या सराउंडिंग में से वन, टू, थ्री और फोर इलेक्ट्रॉन्स और पकड़ लाओ और चार इलेक्ट्रॉन लाकर अपने आउटर मोस्ट शेल में, एल शेल में रख लो, तो क्या आपको लगता है कि ये न्यूक्लियस में इतनी ज्यादा पावर होगी कि ये एनवायरमेंट में से चार और इलेक्ट्रॉन खींच लाए? भैया न्यूक्लियस में छह प्रोटॉन्स हैं, ये छह प्रोटॉन अपने खुद के छह इलेक्ट्रॉन को पकड़ के रख ले, वही काफी है। अब आप क्या बोल रहे हो कि चार इलेक्ट्रॉन और ले आ, तो इज इट पॉसिबल कि ये कार्बन का न्यूक्लियस जिसमें मात्र छह प्रोटॉन है वो दस इलेक्ट्रॉन को होल्ड कर ले, क्योंकि छह तो इसके खुद के और चार तुम बटोर लाओ। नहीं, एक्चुअली न्यूक्लियस के पास में सिर्फ इतनी ताकत होती है कि वो एक इलेक्ट्रॉन ले आए, दो इलेक्ट्रॉन ले आए या तीन इलेक्ट्रॉन ले आए। जैसा आप लोगों ने देखा होगा फ्लोरीन या आपके हेलोजन्स, हेलोजन्स के न्यूक्लियस को इतना पावर दिया गया है कि वो एक इलेक्ट्रॉन ले आए। क्यों? क्योंकि फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन यानी आपके हेलोजन्स को मात्र एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है। They require only one electron to complete their outermost shell, क्योंकि उनके वैलेंस शेल में सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो वो एक इलेक्ट्रॉन ला सकते हैं। ऑक्सीजन, सल्फर, इनको टू इलेक्ट्रॉन्स की नीड होती है, तो ये टू इलेक्ट्रॉन्स ले आते हैं अपने आउटर मोस्ट शेल में। उसके बाद में नाइट्रोजन, फास्फोरस, इनको थ्री इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत होती है, तो ये थ्री इलेक्ट्रॉन्स भी मैनेज कर लेते हैं। लेकिन गाइस किसी भी न्यूक्लियस में इतनी ताकत नहीं होती कि वो चार इलेक्ट्रॉन ले आए। तो क्योंकि यहां पर न्यूक्लियस कार्बन का इतना पावरफुल नहीं है, क्योंकि उसके पास में सिर्फ छह प्रोटॉन है। हां, अगर कार्बन के न्यूक्लियस में सेवन प्रोटॉन, एट प्रोटॉन या नाइन प्रोटॉन होते तो मैं समझ पाता कि इसका न्यूक्लियस पावरफुल है, लेकिन अभी इसके न्यूक्लियस में छह प्रोटॉन्स हैं, मतलब ये इतना पावरफुल नहीं है। तो यहां पर हम लोग इस चीज को लिखेंगे, but there are only but there are only 6 protons in nucleus, but there are only 6 proton in nucleus and are not enough, and are not enough to accept या to attract and keep 4 electrons extra in their valence shell, in their valence shell, यानी ये कहीं से वैलेंस शेल में 4 नए इलेक्ट्रॉन लाकर उनको एक्सेप्ट करके अपने पास नहीं रख सकते। तो केस नंबर 1 खारिज, case number 1 cancel. Therefore आप यहां पर बिल्कुल बोलेंगे therefore it is not possible, therefore it is not possible. ये वाला केस तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। क्या मेरे प्यारे बच्चों को ये बात समझ में आ गई? ठीक है सर, चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अगर आप मुझे ऐसा बोल रहे हो कि कार्बन 4 इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट नहीं कर सकता, उसका न्यूक्लियस उतना पावरफुल नहीं है, ठीक है, तो कार्बन दूसरा काम कर ले, एक काम करे, carbon can donate 4 electrons, carbon can donate 4 electrons, can donate 4 electrons and becomes carbon plus 4 cation, and becomes carbon plus 4 cation. ऐसा करने से क्या होगा? ऐसा करने से यह होगा कि आपके कार्बन का न्यूक्लियस, फिर ये कार्बन का आपका पहला शेल और ये आपके कार्बन का यहां पर दूसरा शेल, ये आपके कार्बन के दो शेल हो गए। ये मैं थोड़ा सा ठीक से बना देता हूं, ये आपके कार्बन का सेकेंड शेल बना देता हूं, ये आपके कार्बन का फर्स्ट शेल बना देता हूं और ये आपके कार्बन का मैं न्यूक्लियस बना देता हूं। ठीक है प्यारे बच्चों, अब आप यहां पर ऑब्जर्व करो, ये आपके कार्बन का न्यूक्लियस, ये आपके कार्बन का न्यूक्लियस, और आप लोग सब जानते हैं न्यूक्लियस में अभी हमारे पास में 6 प्रोटॉन्स हैं। ये आपके कार्बन के फर्स्ट शेल के शेल के 2 इलेक्ट्रॉन और ये आपके कार्बन के सेकेंड शेल के 4 इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, ये अभी कुछ ऐसा दिख रहा है। अब आपको सेकेंड केस में ये बोला जा रहा है कि आप कुछ ऐसा करो कि आपके कार्बन ये 4 इलेक्ट्रॉन को छोड़ दें। ये एल शेल के, ये आपके एल शेल के जो 4 इलेक्ट्रॉन्स हैं इन्हें ये लूज कर दे। तो अब क्या होगा, आपके के शेल में 2 इलेक्ट्रॉन है और एल शेल में 6 इलेक्ट्रॉन है। अब अगर आप बोलो कि हम एल शेल के इलेक्ट्रॉन छोड़ दें तो आप एल शेल में 0 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, मतलब अब आपका के शेल जो होगा कार्बन का वो वैलेंस शेल बन जाएगा और as per the rule अगर आपके वैलेंस शेल में सिर्फ के शेल है तो उसमें मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, बोर एंड बरी रूल के हिसाब से, टू एन स्क्वायर के हिसाब से। तो जिस प्रकार हाइड्रोजन और हीलियम अपने आउटर मोस्ट शेल में सिर्फ टू इलेक्ट्रॉन्स रखते हैं और सेटिस्फाइड रहते हैं, सेटल्ड रहते हैं, कार्बन भी ऐसा कर ले, कार्बन भी अपने वैलेंस शेल के यानी एल शेल के ये चार इलेक्ट्रॉन फेंक दे और के शेल के दो इलेक्ट्रॉन को अपने पास रख ले। तो यहां पर क्या सिनेरियो बन जाएगा, एक तो ये इलेक्ट्रॉन पूरा गायब हो जाएंगे, ये गया, ये गया और ये गया, खत्म। अब ये आपका कार्बन कुछ ऐसा दिखने लगेगा। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, जरा एक बात अपने दिमाग पर लोड डाल के समझने की कोशिश करो मेरे बकासुरो, मेरे बकूड़ो। जैसे मान लो तुम्हारे कार्बन के आउटर मोस्ट शेल में हमने चार इलेक्ट्रॉन रखे, ठीक है। अब मान लो आपके कार्बन ने क्या करा, आपके कार्बन ने एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, आपके कार्बन ने एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, ये एक इलेक्ट्रॉन गया। अब गाइस यहां पर जैसे ही आपके कार्बन में से एक इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, जैसे ही आपके कार्बन में से एक इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, अब कार्बन के पास में फाइव इलेक्ट्रॉन्स बचेंगे और न्यूक्लियस के अंदर सिक्स प्रोटॉन्स रहेंगे। तो अब यहां पर आप देखो, अब कार्बन के न्यूक्लियस के अंदर मौजूद छह इलेक्ट्रॉन सतर्क हो जाएंगे, चौकन्ने हो जाएंगे, बोलेंगे अपना एक इलेक्ट्रॉन लॉस हो गया है। अब फर्दर लॉस से बचाने के लिए, और क्योंकि नेगेटिव चार्ज अब यहां पर माइनस फाइव रह गया है, पांच इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन पर माइनस वन चार्ज, तो फाइव इलेक्ट्रॉन पर माइनस फाइव चार्ज, और यहां पर प्लस सिक्स चार्ज रह गया है, तो अब आप देखो प्लस चार्ज ज्यादा हो गया, तो डेफिनेटली ज्यादा पॉजिटिव चार्ज कम नेगेटिव चार्ज को और टाइटली पकड़ लेगा। अब आपके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा एक इलेक्ट्रॉन और निकालना। अब चलो मान लो आपने जोर लगा के, ताकत लगा के, दम दिखा के, जान लगा के आपने एक इलेक्ट्रॉन और निकाल दिया, मतलब अभी आपके के शेल में दो इलेक्ट्रॉन और एल शेल में तीन इलेक्ट्रॉन बचे, पहले दोनों में बराबर थे, छह इलेक्ट्रॉन थे, छह प्रोटॉन थे, के शेल में दो इलेक्ट्रॉन थे, एल शेल में चार इलेक्ट्रॉन थे। फिर आपने एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, एक इलेक्ट्रॉन आपने निकाला, तो अब आपके के शेल में दो और एल शेल में तीन इलेक्ट्रॉन हो गए। फिर चलो आपने एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, अब आपके के शेल में दो और एल शेल में दो इलेक्ट्रॉन हो गए। लेकिन अब आप समझो, अब आप सिचुएशन को समझने की कोशिश करो। अब plus six charge minus four charge को इतना टाइटली पकड़ लेंगे, इतना टाइटली पकड़ लेंगे कि अब आपके लिए अगला इलेक्ट्रॉन निकालना लगभग नामुमकिन हो जाएगा, लगभग नामुमकिन हो जाएगा। तो आप तो ये क्लेम कर रहे हो कि कार्बन अपने चारों इलेक्ट्रॉन वैलेंस शेल के ये, ये, ये और ये चारों इलेक्ट्रॉन्स को छोड़ दे।
एल शेल में से चारों इलेक्ट्रॉन भगा दे, this is not at all possible. यानी कार्बन का न्यूक्लियस इतना भी कमजोर नहीं है कि वो इलेक्ट्रॉन जाने दे। हाँ, मैंने ये माना कि मेरे कार्बन के न्यूक्लियस में इतनी पावर नहीं है कि वो चार इलेक्ट्रॉन खींच लाए, लेकिन इतना भी बेवकूफ और इतना भी कमजोर नहीं है कि वो अपने खुद के चार इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दे। मतलब यहां भी प्रॉब्लम आ गई, मतलब यहां भी हमारे पास में प्रॉब्लम आ गई that the nucleus that the nucleus of carbon have six protons and therefore it cannot and, and therefore cannot lose all four electrons from the L shell. अपने L shell में से ये चारों इलेक्ट्रॉन को लूज नहीं कर पाएगा and hence this case and hence this case is also not possible. यानी अब आपका ये केस भी पॉसिबल नहीं है। अब क्या करेगा इस, अब क्या किया जाए? अगर ये केस भी पॉसिबल नहीं तो हमें तो बॉन्डिंग करनी है। तो अब हमारे पास में आ रहा है गाइस एक बीच का रास्ता जिसका नाम है कोवेलेंट बॉन्ड। यानी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मेरे छोटे मोटू बच्चों, हमने कार्बन के अंदर दो केस देखे, या तो कार्बन केटायन बन जाए, नॉट पॉसिबल, या कार्बन एनायन बन जाए, नॉट पॉसिबल, क्योंकि कार्बन का कॉन्फ़िगरेशन बीच का है। कार्बन एक ऐसी जगह पर बैठा है जिसके इस साइड के, यानी जिसके पीरियोडिक टेबल में राइट साइड के लोग मेटल डोनेट करके केटायन बन जाते हैं और इसके लेफ्ट साइड के लोग पीरियोडिक टेबल में मेटल के द्वारा छोड़े गए इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके एनायन बन जाते हैं और इधर के और इधर के जुड़ के आयोनिक बना लेते हैं। लेकिन ये बेचारा बीच का रह गया, ना तो इलेक्ट्रॉन छोड़ सकता है ना तो इलेक्ट्रॉन ले सकता है। अच्छा, एक इलेक्ट्रॉन ले ले, एक इलेक्ट्रॉन छोड़ दे, उससे क्या फर्क पड़ता है? हमें तो एट इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, हमें तो कार्बन के एल शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स चाहिए जो ना तो छोड़ के ना तो एक्सेप्ट करके हो पा रहे। तो हमारे पास में बीच का रास्ता आया कोवेलेंट बॉन्ड। कोवेलेंट बॉन्ड क्या है? इमेजिन करो आप लोग टर्म टू देने गए। टर्म टू में हमारे पास में मान लो एक लड़का है जिसका नाम है अश्मीत और एक लड़का है, एक लड़की है जिसका नाम है अश्मीत, अश्मीत और एक लड़की जिसका नाम है अश्मिता। अश्मीत और अश्मिता दोनों साथ में एग्जाम देने बैठे हैं, टेबल पे दोनों साथ में बैठे हैं, एग्जाम दे रहे हैं। अश्मित ने एग्जाम के लिए एक बहुत अच्छा वाला ब्लू कलर का पेन खरीदा है और अश्मिता ने अपने एग्जाम के लिए अपना फेवरेट रेड पेन खरीदा है।
रेड पेन खरीदा है। अब प्रॉब्लम क्या हो गई कि इनका जो इन्विजिलेटर था वो सनकी था, मतलब एग्जाम लेने जो बंदा आया था वो सनकी था, वो सुबह सुबह अपनी बीबी से लड़के आया है और उसने सारा बच्चा इन बच्चों, सारा गुस्सा इन बच्चों पर निकाल दिया। क्या बोला कि अगर टर्म टू में पास होना है तो आंसर शीट में क्वेश्चन सिर्फ रेड पेन से लिखे जाएंगे और आंसर सिर्फ ब्लू पेन से लिखे जाएंगे। अगर आपने पूरा पेपर ब्लू पेन से दिया मैं जीरो दूंगा, अगर पूरा पेपर रेड पेन से दिया मैं जीरो दूंगा, और कोई पेन तो एप्लीकेबल है ही नहीं। अब अश्मित डर गया, मेरे पास तो सिर्फ ब्लू पेन है। अश्मिता डर गई, मेरे पास तो सिर्फ रेड पेन है। तो अश्मित अश्मिता को और अश्मिता अश्मित से बात बोलेगी। वो क्या बात बोलेंगे दूसरे से? अश्मित बोलेगा अश्मिता को कि एक काम करो, जब तक मैं आंसर्स लिखता हूं आप अपने रेड पेन से क्वेश्चंस लिख लो। फिर अश्मिता बोलेगी ठीक है, जब तक आप आंसर्स लिख रहे हो मैं अपने रेड पेन से क्वेश्चन लिख लेती हूं, फिर हम पेन बदल लेंगे, फिर मैं आपके ब्लू पेन से आंसर लिख लूंगी और आप मेरे रेड पेन से क्वेश्चन लिख लेना। यहां पर क्या हो गया, यहां पर दोनों के बीच में म्यूचुअल शेयरिंग हो गई। यहां पर क्या हो गया, म्यूचुअल शेयरिंग हो गई किसकी, पेन्स की। यानी अश्मित ने अपना ब्लू पेन तो अपना यूज करा, उसने अश्मिता का रेड पेन भी यूज कर लिया। सिमिलरली अश्मिता ने अपना रेड पेन तो पूरा यूज करा, उसने अश्मित का ब्लू पेन भी यूज कर लिया, और इस वजह से दोनों का काम हो गया, दोनों पास हो गए एंड दोनों के बीच में एक बहुत अच्छी दोस्ती हो गई। एंड इस दोस्ती को नाम दिया जाता है कोवेलेंट दोस्ती। क्या ये बात मेरे प्यारे प्यारे बच्चा लोगों को समझ में आ रही है? यही कॉन्सेप्ट है कोवेलेंट बॉन्डिंग का। This is the concept of covalent bonding. Now covalent bonding actually होती क्या है? Covalent bonding is nothing but the mutual sharing. Covalent bonding is nothing but the mutual sharing of electrons between the two atoms, between two atoms that are participating, that are participating in bonding. जो बॉन्डिंग में यहां पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उन बॉन्डिंग के बीच में जो दो एटम्स, दो एटम्स के बीच में जो बॉन्डिंग हो रही है, उन एटम्स के बीच में अगर इलेक्ट्रॉन म्यूचुअली शेयर हो जाए तो उसे बोला जाएगा कोवेलेंट बॉन्डिंग। क्या ये बात मेरे प्यारे बच्चों समझ में आ रही है? ठीक है। अच्छा, अब कोवेलेंट बॉन्डिंग जिन कंपाउंड्स के अंदर होगी उन कंपाउंड्स को बोला जाएगा कोवेलेंट कंपाउंड। तो those compounds, those compounds that have covalent bonds, that have covalent bonds between their atoms, between their atoms are called as covalent compounds. उन्हें क्या बोला जाता है प्यारे प्यारे किडूस? उन्हें कोवेलेंट कंपाउंड्स बोला जाता है। तो कोवेलेंट बॉन्ड का थोड़ा थोड़ा मतलब समझ में आया? हाँ sir, mutual sharing of electron between two atoms से थोड़ा एक्सप्लेन करोगे तो ज्यादा मजा आएगा। एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको एक बार लुईस डॉट स्ट्रक्चर याद दिलाना चाहता हूं। वैसे शायद आप लोगों ने Lewis dot structure metals and non metals वाले चैप्टर में पढ़ा होगा, बट फिर भी मैं आपको लुईस डॉट स्ट्रक्चर एक बार समझा देता हूं। गाइस, लुईस डॉट स्ट्रक्चर के अंदर आप लोगों को क्या करना पड़ता है, आप लोगों को एलिमेंट का सिंबल आप लोगों को लिखना पड़ता है। अरे क्या हो रहा है, आप लोगों को यहां पर एलिमेंट का सिंबल लिखना होता है और सिंबल के आसपास आप लोगों को वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन्स बनाने पड़ते हैं। कैसे, चलो मैं आपको बताता हूं। गाइस मुझे सब जोर से चिल्लाकर बताएं, अपने घर में इतनी जोर से चिल्लाओ कि किचन में पड़ा हुआ बर्तन जमीन पर गिर जाए। चिल्लाओ जोर से। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना? वन। तो हाइड्रोजन का अगर एटॉमिक नंबर वन है तो हाइड्रोजन के पास में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे? वन। जोर से चिल्लाओ, जोर से चिल्लाओ, आवाज आनी चाहिए दूर तक। वेरी गुड। कितने इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए? यस, वन इलेक्ट्रॉन। तो वो वन इलेक्ट्रॉन के शेल में होगा और के शेल ही उसका वैलेंस शेल है भाई। Outermost shell is the valence shell. अब हाइड्रोजन में क्योंकि एक ही इलेक्ट्रॉन है और वो एक इलेक्ट्रॉन के शेल में, तो K shell is the valence shell. तो हाइड्रोजन के वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन। हाइड्रोजन के बाद कौन आता है? हीलियम। हीलियम के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स? दो इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि हीलियम का एटॉमिक नंबर टू होता है और हीलियम के के शेल में दो इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। हीलियम के बाद में आता है लिथियम, लिथियम के बाद में आता है बेरिलियम, बेरिलियम के बाद में आता है बोरॉन, बोरॉन के बाद में आता है carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. Lithium का एटॉमिक नंबर थ्री, लिथियम का एटॉमिक नंबर थ्री, एटॉमिक नंबर थ्री होने का मतलब लिथियम के के शेल में दो इलेक्ट्रॉन और एल शेल में एक इलेक्ट्रॉन, मतलब लिथियम का अब वैलेंस शेल हो गया वन, इसलिए लिथियम के वैलेंस शेल में मैं मिलूंगा एक इलेक्ट्रॉन से। बेरिलियम का एटॉमिक नंबर फोर, के शेल में टू, एल शेल में टू, इसलिए मैं कहूंगा बेरिलियम के आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन। फिर बोरॉन का एटॉमिक नंबर फाइव, तो बोरॉन के एल शेल में तीन इलेक्ट्रॉन। कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स, तो कार्बन के वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन, के के बाद में एल शेल में पांच इलेक्ट्रॉन, इसलिए वन टू थ्री फोर। अरे सर पांचवा इलेक्ट्रॉन कहां रखूं, कहां रखूं? कोई बात नहीं, ऊपर वाले के साथ में पेयरिंग कर दो, इसके साथ कर दो, इसके साथ कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर एट, एल शेल में टोटल छह इलेक्ट्रॉन, तो one two three four five and six. Fluorine के आउटर मोस्ट शेल में one two three four five six and seven, तो सेवन इलेक्ट्रॉन। इस तरीके से आप लोग लुईस डॉट स्ट्रक्चर बना सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को लुईस डॉट स्ट्रक्चर बनाना हो गया होगा। अब हम लोग कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनते हैं वो एक बार सीख लेते हैं। तो गाइस इमेजिन करो आप लोगों के पास में हाइड्रोजन नाम का मॉलिक्यूल है, आपके पास में हाइड्रोजन नाम का मॉलिक्यूल है। गाइस एक बहुत इंपॉर्टेंट सी बात आप लोग खुद जरा दिमाग पे लगाओ, जब आपके आयोनिक बॉन्ड के बारे में डिस्कशन चल रहा होगा तो आयोनिक बॉन्ड के अंदर हमेशा एक बात देखी गई है कि आयोनिक बॉन्ड के अंदर एक मेटल होता है जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है और एक नॉन मेटल होता है, एक डेफिनेटली नॉन मेटल होता है जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है। नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन डोनेट करके केटायन बन जाता है और नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके एनायन बन जाता है और इनके बीच में एक अट्रैक्शन डेवलप हो जाता है जिसे हम लोग नाम देते हैं आयोनिक बॉन्ड। क्या मेरे प्यारे बच्चों को ये बात समझ में आ रही है? लेकिन अगर मैं H2 के मॉलिक्यूल को देखूं तो यार हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल जो है उसमें दोनों एटम हाइड्रोजन के हैं। अगर मैं O2 के मॉलिक्यूल को देखूं तो इसमें दोनों एटम ऑक्सीजन के हैं। अगर मैं N2 के मॉलिक्यूल को देखूं तो इसमें दोनों एटम नाइट्रोजन के हैं। अगर मैं फ्लोरीन का मॉलिक्यूल देखूं इसमें दोनों एटम फ्लोरीन के हैं। अगर मैं Cl2 का मॉलिक्यूल देखूं तो इसमें दोनों एटम Cl2 के हैं। अच्छा, इसमें अगर मैं कार्बन और हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल को देखूं तो गाइस ना तो कार्बन इलेक्ट्रॉन डोनेट करता हुआ नजर आ रहा है, ना तो कार्बन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता हुआ नजर आ रहा है। सिमिलरली हाइड्रोजन की भी सिचुएशन है, हाइड्रोजन भी गरीब है, हाइड्रोजन को इतना ताकतवर थोड़ी है कि अपना एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दे, एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर ले। और अगर हाइड्रोजन कर भी दे, चलो हाइड्रोजन अपना एक इलेक्ट्रॉन छोड़ दे, जा ले जा मेरा इलेक्ट्रॉन, लेकिन वो एक इलेक्ट्रॉन को लेने की शक्ति कार्बन में होनी चाहिए ना। अभी हम देख कर आए कि कार्बन के न्यूक्लियस में मात्र छह प्रोटॉन है, इसमें इतनी ताकत नहीं है कि ये चार इलेक्ट्रॉन ले आए। अच्छा, तो या तो हाइड्रोजन कार्बन से इलेक्ट्रॉन खींच ले, तो कार्बन में इतनी भी कम शक्ति नहीं है कि अपने इलेक्ट्रॉन को जाने दे, मतलब हाइड्रोजन ना तो इलेक्ट्रॉन दे पाएगा ना ले पाएगा, तो करेगा क्या? अच्छा, यहां पर इस मॉलिक्यूल में आपका कार्बन भी नॉन मेटल है और आपका हाइड्रोजन भी नॉन मेटल है, मतलब यहां पर केस समझ में आ रहा है कि आयोनिक बॉन्डिंग जो आपने पिछले चैप्टर में पढ़ी वो लिमिटेड है between metal and non metal. मतलब अगर आपको आयोनिक बॉन्डिंग देखनी है तो वो आपको मेटल और नॉन मेटल के बीच में ही दिखेगी, आपको कभी ऐसा नहीं होगा कि दो नॉन मेटल के बीच में बॉन्डिंग दिख रही है। तो भाई साहब अगर आपको दो नॉन मेटल के बीच में बॉन्डिंग करनी है तो आयोनिक बॉन्ड नहीं लगेगा, दो सेम एलिमेंट के एटम के बीच में बॉन्डिंग देखनी है, अगर दो सेम एलिमेंट के बीच में बॉन्डिंग देखनी है तो भी आयोनिक बॉन्ड नहीं लगेगा। तो करेंगे क्या यार? तो यहां पर लॉन्च होगा कोवेलेंट बॉन्ड का कॉन्सेप्ट। देखो बहुत इजी कॉन्सेप्ट है। हाइड्रोजन आया, to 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 to, hydrogen अपना इलेक्ट्रॉन लेकर आ गया, यहां से दूसरा हाइड्रोजन आया, ला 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 ला, यह हाइड्रोजन भी अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर आ गया। अब यह हाइड्रोजन इस हाइड्रोजन को बोलता है मुझे मेरे के शेल में दो इलेक्ट्रॉन पूरे करने हैं। यह हाइड्रोजन भी इस हाइड्रोजन से बोलता है कि मुझे भी मेरे के शेल में दो इलेक्ट्रॉन पूरे करने हैं। तो क्या करें? तो ये दोनों को आशित और अश्मिता वाला केस याद आता है कि अश्मित सॉरी अश्मित और अश्मिता वाला केस याद आता है। अश्मिता का रेड पेन अश्मित ने यूज करा, अश्मित का ब्लू पेन अश्मिता ने यूज करा, अश्मिता ने अपना रेड पेन खुद भी यूज करा, अश्मित ने अपना ब्लू पेन खुद भी यूज करा, म्यूचुअल शेयरिंग। तो यहां पर आपका ये जो हाइड्रोजन है ये क्या करेगा, बोलेगा एक काम करते हैं, मैं मेरे इलेक्ट्रॉन के साथ साथ तेरा इलेक्ट्रॉन भी यूज कर लूं, चलेगा? ये बोलेगा अरे वाह, इससे अच्छी बात क्या होगी, ठीक है कर लीजिए आप, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो फिर ये वाला हाइड्रोजन बोलेगा कि फिर एक काम करता हूं, बदले में फिर मैं काम करता हूं, बदले में मैं तेरह हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन भी यूज कर लेता हूं। मतलब अब यहां पर आप इमेजिन करो, ध्यान से देखो कि इस हाइड्रोजन के पास में अपना खुद का इलेक्ट्रॉन तो है ही है, इसने ये वाले हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन भी यूज कर लिया। मतलब अब आप यहां पर देखो, इस हाइड्रोजन के पास में आपको के शेल में दो इलेक्ट्रॉन नजर आ रहे हैं, जिसमें एक इलेक्ट्रॉन इसका खुद का है और एक इलेक्ट्रॉन इसने इसके हाइड्रोजन से मार लिया। सिमिलरली आप इस हाइड्रोजन पर नजर मारो तो ये हाइड्रोजन के पास में इसका खुद का इलेक्ट्रॉन तो है ही है, इसने पड़ोसी वाले हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को भी अपने साथ शेयर कर लिया। अब इसके के शेल में भी दो इलेक्ट्रॉन हो गए। तो यहां पर ये जो शेयरिंग हुई है, this sharing of electron leads to the formation of covalent bond. इस तरीके के शेयरिंग को कोवेलेंट बॉन्ड बोला जाता है। क्या मेरे प्यारे प्यारे, मेरे नन्हे मुन्ने, मेरे गुल्लू गुल्लू बच्चों को यह बात बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ रही है? इज देयर एनी प्रॉब्लम मेरे प्यारे प्यारे किडूज? अच्छा चलो और एक एग्जांपल लेकर समझे। चलिए अब हम एक काम करते हैं, यहां पर F2 का मॉलिक्यूल बनाकर देखते हैं। F2 का मॉलिक्यूल हम लोग यहां पर बनाकर देखते हैं, फ्लोरीन मॉलिक्यूल। चलो फ्लोरीन बनाया मैंने। फ्लोरीन का लुईस डॉट स्ट्रक्चर कैसा होता है? One two three four five six seven. ये फ्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में सात इलेक्ट्रॉन्स हैं। दूसरा फ्लोरीन भी आया, लाल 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 ला। अब थोड़ा अपना दिमाग लगाना है, ऐसा मत बोलना कि सर यहां पर आपने तो दो इलेक्ट्रॉन रखने सिखाए थे, फिर यहां पर, फिर यहां पर, फिर यहां पर, तो कैसे बॉन्डिंग होगी? अरे अपना दिमाग लगाओ ना, इसको यहां से हटा के यहां लग दो। माय गॉड, मेरी फट के गले में आ चुकी थी, बस मैं बच गया। ये यहां कर दिया और इसको यहां पर आपने बीच में रख दिया, तो क्या हो गया? कोई फर्क पड़ गया क्या? नहीं। इस फ्लोरीन के के शेल में दो इलेक्ट्रॉन है और एल शेल में सात इलेक्ट्रॉन है। इसके भी के शेल में दो इलेक्ट्रॉन है, एल शेल में सात इलेक्ट्रॉन है। अब क्या होगा? वही होगा जो थोड़ी देर पहले आपने करा। ये फ्लोरीन बोलेगा चल अपुन इलेक्ट्रॉन यूज कर रहा है भिड़ू तेरा, तो ये बोलेगा भिड़ू फिर एक काम करेगा ना, अपुन भी तेरा इलेक्ट्रॉन यूज करेगा ना भाई बाप, ऐसे कैसे काम चलेगा। दोनों ने बढ़िया दूसरे के इलेक्ट्रॉन यूज करे शानदार तरीके से, बेहतरीन वाली दोस्ती हो गई दोनों के बीच में। देखो दोनों ने एक दूसरे के इलेक्ट्रॉन यूज कर लिए। अब ये वाला फ्लोरीन क्या बोलेगा? ये वाला फ्लोरीन बोलेगा देखो मेरे इस सर्कल को, Gravity circle पे मैंने सीखा है कि मेरे सर्कल को ऑब्जर्व करो। सब बोलेंगे अच्छा एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ, तेरे पास आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। ये बोलेगा फिर, फिर ये फ्लोरीन से बोला जाएगा तू बता, तो बोलेगा देखो मेरे सर्कल को, gravity circle से मैंने भी सर्कल बनाना सीखा है, देखो ये मेरे पास भी one two three four five six seven और एट इलेक्ट्रॉन हो गए। लोग बोलेंगे अच्छा तेरे पास भी एट इलेक्ट्रॉन हो गए, अरे वाह यार, तो ये किस तरीके से हुए? ये अगेन कोवेलेंट बॉन्डिंग की वजह से हुए हैं। तो कोवेलेंट बॉन्डिंग के अंदर अब आपको समझ में आ गया क्या हो रहा है। कोवेलेंट बॉन्डिंग में एक एटम अपने इलेक्ट्रॉन को सामने वाले एटम के इलेक्ट्रॉन के साथ में शेयर कर लेता है। मतलब ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, these two electrons are basically mutually shared electrons. ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, these are basically mutually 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 shared electrons. क्या मेरे प्यारे प्यारे गुलू गुलू गुलजारी लालों को ये बात समझ में आ रही है? यस और नो? पक्की बात। अच्छा, F2 की तरह ही आप लोग चाहें तो अब आप लोग Cl2 बनाकर देखें, आप लोग Br2 बनाकर देखें, आप लोग I2 बनाकर देखें, बिल्कुल सेम बनेगा। इनके सबके आउटर मोस्ट शेल में, जैसे इसका KL था तो इसके M शेल में सात इलेक्ट्रॉन होंगे, K शेल में दो, L शेल में आठ और M शेल में सात। ठीक उसी तरह ब्रोमीन का जो वैलेंस शेल होगा N शेल, उसमें सात होंगे और इसके K L M N O, O shell में सात इलेक्ट्रॉन होंगे। तो घबराने का नहीं है, बिल्कुल आयोडीन रख दो, फ्लोरीन हटा के आयोडीन रख दो, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। ठीक है, फ्लोरीन हटाकर ब्रोमीन रख दो, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। आपसे ये कोई नहीं पूछने वाला कि इनका वैलेंस शेल कौन सा है। हम लोग तो जानते हैं ना, वैलेंस शेल कोई भी हो, वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन आने चाहिए। तो ब्रोमीन का वैलेंस शेल अगर एन शेल है, क्या फर्क पड़ता है, हमको तो आठ इलेक्ट्रॉन रखने। क्या ये बात समझ में आ गई? तो आपको क्लोरीन भी ऐसा दिखाई देगा, क्लोरीन ये देखो, बाकी एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह, और ये शेयरिंग हो गई। आपको ब्रोमीन भी सेम नजर में आएगा, one two three four five six seven, ये वाला ब्रोमीन भी one two three four five six seven, ये आयोडीन भी सेम नजर आएगा, one two three four five six seven, iodine one two three four five six seven, ये इस तरीके से आपको C L two, B R two, I two नजर आएगा। समझ में आ रही बात आपको? चलिए आगे बढ़ते हैं और एक चीज और डिस्कस करते हैं, एक नया मॉलिक्यूल डिस्कस करते हैं, HCl मॉलिक्यूल। मान लो अगर आपके पास में हाइड्रोजन क्लोराइड का मॉलिक्यूल आ जाए तो ऐसे केसेस में क्या होगा? नाउ गाइस, क्लोरीन एक नॉन मेटल है और हाइड्रोजन भी एक नॉन मेटल है। हाइड्रोजन कोई मेटल थोड़ी है मेरे प्यारे बच्चों। तो अगर हाइड्रोजन एक नॉन मेटल है और अगर क्लोरीन भी एक नॉन मेटल है तो इनके बीच में आयोनिक बॉन्ड तो नहीं बनेगा, क्योंकि both are non metal. Hydrogen भी एक बढ़िया वाला नॉन मेटल है और क्लोरीन भी एक बढ़िया वाला नॉन मेटल है। तो अगर ये दोनों बढ़िया वाले नॉन मेटल हैं तो इन नॉन मेटल्स के बीच में बॉन्डिंग कैसे बनेगी, चलो करके देखते हैं। तो मान लीजिए मेरे प्यारे किडूज आपके पास में यहां पर आ गया हाइड्रोजन। हम लोग सब जानते हैं हाइड्रोजन के आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है, है ना किडीज। मान लीजिए आपके पास में आ गया क्लोरीन। क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में one two three four five six and seven electrons आ गए। अब क्या होगा, वही होगा, हम लोग सब जानते हैं हाइड्रोजन क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन को यूज करेगा और क्लोरीन इस हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को यूज करेगा। ये देखो क्लोरीन इस हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को यूज करेगा एंड दोनों के बीच में बहुत ऑसम वाली शेयरिंग हो जाएगी, दोनों के बीच में एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो जाएगी। इससे आप देख पाएंगे कि आपके हाइड्रोजन के के शेल में दो इलेक्ट्रॉन दिखाई पड़ने लगे और इससे आप देखेंगे कि आपके क्लोरीन के के शेल में दो और एल शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स दिखाई देने लगेंगे। क्या मेरे प्यारे प्यारे किडीज को समझ में आ रहा है? And this is your mutual sharing of electron which is also called as your covalent bond. क्या आप लोगों को अब बॉन्डिंग करना बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गई? प्लीज एक बार इन्हें अच्छे तरीके से देख लीजिए। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप मुझसे हाथों हाथ पूछ सकते हैं। If there is any kind of problem you guys can ask. I am sorry, मेरा खुद का पैर पड़ गया मेरे ही इस ट्राइपॉड स्टैंड पर और वो अपनी जगह से हिल गया। इसे बोलते हैं खुद के पैर पर नहीं, खुद के ट्राइपॉड पर लात मारना। चलिए आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं टाइप्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड की। देखो टाइप्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड समझने से पहले एक बात ध्यान रखना, वन कोवेलेंट बॉन्ड, अगर आप एक कोवेलेंट बॉन्ड बना रहे हैं, इफ आप लोग वन कोवेलेंट बॉन्ड बना रहे हैं, if you guys are forming one covalent bond then two electrons are shared. क्या मैं सही कह रहा हूं मेरे प्यारे बच्चों? आपको यहां पर दो इलेक्ट्रॉन्स शेयर करने पड़ेंगे। जैसे अगर मैं हाइड्रोजन की बात करूं तो हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन, दूसरे हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन, दोनों हाइड्रोजन के एक एक इलेक्ट्रॉन आपस में शेयर हो गए। तो ये दो इलेक्ट्रॉन्स के शेयरिंग की वजह से आपको एक कोवेलेंट बॉन्ड दिख रहा है। क्या ये बात समझ में आ रही है मेरे प्यारे बच्चों? क्या आप लोगों को यह बात समझ में आ गई? क्या इसके अंदर कोई दिक्कत? पक्की बात, 100% clear, great. So on the basis of, so therefore On the basis of, on the basis of number of electrons shared between two atoms. देखो इस बात को ध्यान रखना, दो एटम्स होने चाहिए, ऐसा नहीं कि एक कार्बन है उसने पहले एक इस हाइड्रोजन से बॉन्ड बना लिया, फिर ये कार्बन पलटा और इसने इस हाइड्रोजन से भी एक बॉन्ड बना लिया, फिर हाइड्रो, अ, कार्बन पलटा, उसने सामने वाले हाइड्रोजन से भी एक इलेक्ट्रॉन बना, अ, बॉन्ड बना लिया। मैं ऐसे बॉन्ड की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं दो एटम की। मतलब अगर मान लो एक एटम ए है और एक एटम बी है, अगर इन दोनों में सिर्फ एक एक इलेक्ट्रॉन ही शेयर हुआ है तो हम इसे बोलेंगे सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड। हम इसे क्या बोलेंगे? Single covalent bond. तो basically on the basis of number of electrons shared, so on the basis of number of electron shared between two atoms, सबसे पहले आपको दिखाई देने लगेंगे type single covalent bond. Single covalent bond का मतलब होता है दो एटम के बीच में only two electrons are shared, only two electrons are shared, not more than that. उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो हमें कभी-कभी double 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 covalent bond भी दिखाई देते हैं। Double covalent bond. Now double covalent bond का मतलब क्या हो गया? आपका एक एटम ए और आपके एक एटम बी के बीच में एक और एक इलेक्ट्रॉन शेयर होकर एक बॉन्ड तो बना, लेकिन इसका दूसरा इलेक्ट्रॉन बी के दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ में शेयरिंग करके एक और बॉन्ड बना लिया। तो this is called as double covalent bond. मतलब दो एटम्स, दो पर्टिकुलर एटम्स के बीच में, दो पर्टिकुलर एटम के बीच में, फिर रिपीट कर रहा हूं, दो पर्टिकुलर एटम के बीच में, यानी ए और बी के बीच में अगर चार इलेक्ट्रॉन शेयर हो जाए, कितने इलेक्ट्रॉन शेयर हो जाए? चार इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन ए के शेयरिंग कर लें दो इलेक्ट्रॉन्स बी के साथ में, तो यहां पर इस प्रकार के बॉन्ड को बोलते हैं डबल बॉन्ड। देखो डबल बॉन्ड दिख भी रहे, दो बॉन्ड्स बने हुए। यहां पर आपको कैसे बॉन्ड दिख रहे थे? ए और बी के बीच में सिर्फ एक बॉन्ड की शेयरिंग हुई है, लेकिन अब यहां पर क्या हो रहा है, आपके ए और बी के बीच में एक और एक बॉन्ड ऐसा शेयर हुआ, एक और एक बॉन्ड ऐसा शेयर हुआ। It is called as double covalent bond. इसको क्या बोलते हैं? Double covalent bond. तो यहां पर total how many electrons are shared? यहां पर total four electrons are shared. उसके बाद सर और भी कुछ होता है क्या? अरे हाँ गुलजारी लाल, ट्रिपल, ओ तीन की शक्ति, that is triple covalent bonds. Triple covalent bond. Now triple covalent bond अगर मैं यहां पर आप लोगों को एक्सप्लेन करूं तो ए का एक इलेक्ट्रॉन बी के एक इलेक्ट्रॉन के साथ शेयरिंग करेगा, फिर ए का दूसरा इलेक्ट्रॉन बी के दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ शेयरिंग करेगा, और फिर ए का एक इलेक्ट्रॉन बी के तीसरे इलेक्ट्रॉन के साथ शेयरिंग करेगा। तो टोटल यहां पर वन, टू एंड थ्री बॉन्ड्स बने, और थ्री बॉन्ड्स बनाने के लिए आपने one, two, three, four, five and six electrons की शेयरिंग करी। तो total six electrons are shared, six electrons are shared, ताकि आप लोगों के तीन बॉन्ड बन सके। क्या ये बात आपको समझ में आई? सो, मेरे प्यारे बच्चों, there are total three types of covalent bond, single covalent bond, double covalent bond and triple covalent bond. बोलो क्या यहां तक कोई तकलीफ, क्या यहां तक कोई दिक्कत, किसी भी तरीके की कोई परेशानी? सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड्स के मैंने आप लोगों को कितने सारे एग्जाम्पल्स कराए। HCl का मॉलिक्यूल, Cl2 का मॉलिक्यूल, Br2 का मॉलिक्यूल, Br2 का मॉलिक्यूल, I2 का मॉलिक्यूल, F2 का मॉलिक्यूल, H2 का मॉलिक्यूल, ये सारे मॉलिक्यूल्स, HCl का मॉलिक्यूल, ये सब आपके सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड वाले हैं। अब हम लोग एक एक करके डिस्कस करना चाहते हैं डबल कोवेलेंट बॉन्ड। अब हम लोग एक एक करके यहां पर डिस्कस करेंगे double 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 covalent bond. So let's study first and foremost double, D O U B L E, double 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 covalent bonds. Double covalent bond आपको बनाने का तरीका तो सबको समझ में आई क्या है? डबल कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनेंगे? आप सभी लोगों को डबल कोवेलेंट बॉन्ड बनाने का तरीका तो समझ में आ ही गया है। एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग यहां पर O2 के मॉलिक्यूल के अंदर, क्योंकि हम लोगों को O2 का मॉलिक्यूल ही एक बेस्ट एग्जाम्पल गिविंग मॉलिक्यूल होगा। ऑक्सीजन, हम लोग सब जानते हैं ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट शेल में टोटल छह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो लुईस डॉट स्ट्रक्चर के हिसाब से हम यहां पर आउटर मोस्ट शेल में वन, टू, three four. Now guys ध्यान से इस बात को देखना, मैंने आपको बनाना सिखाया है फाइव एंड सिक्स। क्या मैंने आपको ऑक्सीजन ऐसे ही बनाना सिखाया है? हाँ सर, आपने ऐसे ही बनाना सिखाया है, लेकिन यहां पर क्यों ना मैं एक चेंज कर दूं, यहां पर क्यों ना मैं एक चेंज कर दूं। ध्यान से मेरी बात को देखिएगा, एक इलेक्ट्रॉन जो अनशेयर्ड है वो ये रहा और दूसरा इलेक्ट्रॉन जो अनशेयर्ड है वो ये रहा। मतलब यहां पर ये और ये दो अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, ये और ये दो अलग अलग अकेले अकेले वाले इलेक्ट्रॉन है, जो हम लोगों ने यहां पर ऑक्सीजन बनाना सीखे थे ना, वन टू, ये जोड़े में आ गए, ये पेयर हो गए, ये भी पेयर हो गए, लेकिन ये और ये अकेले थे ना, तो ये दो अकेले इलेक्ट्रॉन्स मैंने यहां लिख दिए। समझ गए बात को? कोई तकलीफ तो नहीं किसी को? पक्का? ग्रेट। ये आ गया आपका दूसरा ऑक्सीजन, इसका भी एक इलेक्ट्रॉन ये रहा, एक इलेक्ट्रॉन ये रहा, ये दो इलेक्ट्रॉन पेयरिंग में आ गए, ये दो इलेक्ट्रॉन भी पेयरिंग में आ गए। अब हमको क्या करना है, अब हम लोगों को यहां पर एक इलेक्ट्रॉन ऐसा रखना है जो कि अनपेयर्ड था, और हम लोगों को एक इलेक्ट्रॉन और रखना है जो कि अनपेयर्ड था। ये तो ये आपके दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए। अब आप यहां पर ऑब्जर्व करेंगे ध्यान से कि अगर ये ऑक्सीजन इस वाले ऑक्सीजन के दोनों इलेक्ट्रॉन शेयर कर ले और अगर ये वाला ऑक्सीजन भी इस ऑक्सीजन के दोनों इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर ले तो क्या होगा। तो यहां पर आप लोग मेरे प्यारे किडूज इस चीज को ऑब्जर्व करें कि ये इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर हो गया और ये इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर हो गया। क्या ये बात समझ में आ रही है? सो इस तरीके की बॉन्डिंग को ही तो हम लोग क्या बोलते हैं, इस तरीके की बॉन्डिंग को ही तो हम लोग बोलते हैं double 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 covalent bond. क्या बोलते हैं? Double covalent bond. क्या ये चीज समझ में आ गई? अच्छा देखो इससे हुआ क्या, इस ऑक्सीजन के पास में वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, छह इलेक्ट्रॉन इससे खुद के थे। अब सेवन और एट इलेक्ट्रॉन इसने ले लिए, शेयरिंग हो गई, मजा आ गया। अब इस ऑक्सीजन को देखो one two three four five six, six electron इससे खुद के थे, सेवन और एट इलेक्ट्रॉन इसने शेयर कर लिए। तो यहां पर अब आप देखेंगे कि इस ऑक्सीजन के के शेल में दो और एल शेल में आठ इलेक्ट्रॉन आ गए, टू इलेक्ट्रॉन्स बाय शेयरिंग, दो इलेक्ट्रॉन्स शेयरिंग करके आ गए, और अब इसके पास में भी आठ इलेक्ट्रॉन आ गए जिसमें अगेन टू इलेक्ट्रॉन्स शेयरिंग की वजह से आ गए। क्या ये बात समझ में आ गई मेरे प्यारे बच्चों? तो नाउ आपको ऑक्सीजन कैसा दिखाई देने लगेगा, ऑक्सीजन आप लोगों को एक डबल बॉन्ड बनाकर दिखाई देने लगेगा। क्या ये चीज क्लियर हो गई मेरे प्यारे बच्चों को? कोई दिक्कत, कोई तकलीफ, कोई परेशानी? नोट करें, नोट करें। बड़ा सुंदर दिख रहा है बोर्ड, इतना सुंदर कि मुझे इसे रब करने की इच्छा नहीं होगी, लेकिन क्या करें, रब तो करना ही पड़ेगा क्योंकि हमें आगे जो बढ़ना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब डिस्कस करते हैं यहां पर डिस्कशन। अब हम लोग यहां पर डिस्कशन करते हैं हमारे ट्रिपल ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड का। अब आप लोग सब जानते हैं ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनेगा। ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा छह इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग से, एंड नाइट्रोजन मॉलिक्यूल से अच्छा इस चीज को इस दुनिया में कोई एक्सप्लेन नहीं कर पाएगा। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के के शेल में दो इलेक्ट्रॉन और एल शेल में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन होता है। तो यहां पर मैंने बनाया एक नाइट्रोजन, यहां पर मैंने बनाया एक नाइट्रोजन, यहां पर मैंने दो नाइट्रोजन बना दिए। अब नाइट्रोजन के पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, वन टू वन टू। सर ऐसे क्यों बना रहे हो? देखो मैंने आपको सिखाया था कि नाइट्रोजन का एक, दो, तीन, चार और पांच इलेक्ट्रॉन, तो पांच में से ये दो इलेक्ट्रॉन तो पेयरिंग में आ गए, ये दो इलेक्ट्रॉन्स तो पेयर्ड हो गए मेरे प्यारे किडीज, तो ये दो इलेक्ट्रॉन हो गए। उसके अलावा ये एक, दो और ये तीन, ये जो तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, ये देखो मैं ऐसे बना रहा हूं, वन, फिर ये टू और ये थ्री। आई बात समझ में? अब ये तीनों इलेक्ट्रॉन्स पेयरिंग कर लेंगे, इसने इससे पेयरिंग कर ली, इसने इससे पेयरिंग कर ली और इसने इससे पेयरिंग कर ली, ये इसके इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग हो गई। अब यहां पर आप ऑब्जर्व करोगे जैसे ही पेयरिंग हुई तो अब आप इस नाइट्रोजन को ऑब्जर्व करो, हो गए इस नाइट्रोजन के पास में अपने आठ इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार पांच और छह सात आठ, तीन इससे पेयरिंग कर लाया। और अब आप इस नाइट्रोजन को ऑब्जर्व कर लो, इस नाइट्रोजन का वन टू थ्री फोर फाइव तो खुद के थे, फाइव सिक्स सेवन एट हो गए। तो यहां पर आप लोगों ने ऑब्जर्व करा कि यहां पर बन चुका एक ट्रिपल बॉन्ड, एक triple covalent bond by the sharing of six electrons. यहां पर सिक्स इलेक्ट्रॉन्स की शानदार वाली शेयरिंग हो चुकी है। अब इस नाइट्रोजन के एल शेल में आठ इलेक्ट्रॉन दिखाई पड़ रहे हैं, जिसमें से तीन ये शेयरिंग करके लाया है, और इसके भी एल शेल में आठ इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, जिसमें से तीन इलेक्ट्रॉन्स ये शेयर करके लाया है, और ये भी तीन इलेक्ट्रॉन्स शेयर करके लाया है। बोलो तो क्या आप लोगों को ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड समझ में आया? ग्रेट, बहुत बढ़िया मेरे प्यारे बच्चों, शानदार। अब मैं आप लोगों को अगले क्लास के लिए एक होमवर्क देना चाहता हूं। मैं आपको एक होमवर्क दूंगा और वो होमवर्क गाइज आप लोगों को घर पे अच्छे तरीके से करना है, और मैं अगली क्लास में आप लोगों के साथ में ये कोवेलेंट कंपाउंड डिस्कस करूंगा। आप लोगों को देखो यहां पर H two O H F N H three C H four H C L, और कौन कौन से हैं हम लोगों को? ओके, बहुत बढ़िया वाला था यार, ये तो भूल कैसे गया मैं। सी ओ टू, छह हो गए, सी ओ टू, और कौन से निकाले थे मैंने मेरे प्यारे किडूज के लिए? सी सी एल फोर, ओके ये भी अच्छा था, C C L four, then eight, C H C L three यानी आपका chloroform, C H two C L two, C H three C L, then उसके अलावा आप लोगों को ऑक्सीजन करवा दिया, कार्बन डाइऑक्साइड करा दिया, नाइट्रोजन मॉलिक्यूल करवा दिया, and okay then 11 C two H six, 12 C two H four and 13 C two H two. इतने मॉलिक्यूल्स आप लोगों को आज होमवर्क करने हैं। अब हम लोग जो हमारे नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, जैसे आप लोगों ने आज ये जो वीडियो देखा ये 11 मार्च को देखा, शाम के 8 बजे आई थिंक ये अपलोड हुआ है, और ये आपका फर्स्ट लेक्चर था क्रैश कोर्स का। अब हमारा जो अगला लेक्चर मंडे शाम 8 बजे आएगा, शायद मंडे वेडनेसडे फ्राइडे हमारा स्केड्यूल है, तो मैं पहले आप लोगों से ये होमवर्क सॉल्व करवाऊंगा, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो that's all for this lecture. I hope आप लोगों को क्रैश कोर्स की फर्स्ट क्लास पसंद आई होगी, समझ में आई होगी। अगर कोई तकलीफ है, कोई परेशानी है, कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में पूछें, दोस्तों के साथ शेयर करें, प्यार करें, सपोर्ट करें, जितना शेयर कर सकते हैं उतना फैलाएं, क्योंकि आप लोगों के लिए अभी 10th के क्रैश कोर्स के बाद हम लोग 11th में जो लेकर आ रहे हैं gravity circle पर, उसके बाद आपको कोई कोचिंग नहीं जाना है, कहीं पैसे वेस्ट नहीं करने हैं। youtube channel gravity circle पर केमिस्ट्री आपको फ्री ऑफ कॉस्ट 11th में शानदार तरीके से पढ़ाई जाने वाली है, पूरे जान से पढ़ाई जाने वाली है। तो आप लोगों को बस सपोर्ट करना है, सब्सक्राइब करना है एंड शेयर करना है। See you in the next class on Monday.